हेलो एवरीवन, जैसा कि आप सभी लोगों का SSC MTS का एग्ज़ाम है तो उससे रिलेटेड यहाँ पर आपको सारे क्वेश्चन करवाने वाले हैं, जो कि आगे आने वाला जो आपका SSC MTS exam है उसके लिए ये क्वेश्चन जो भी आपके यहाँ पर है प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है कि अमेरिका के शिकागो में किस भारतीय ने भाषण दिया हुआ था? तो 12 जनवरी अठारह को कोलकाता में जन्मे नरेंद्र नाथ ने स्वामी विवेकानंद जो थे, यानी कि स्वामी विवेकानंद यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, जिन्होंने अमेरिका के शिकागो शहर में 12 जनवरी अठारह को भाषण दिया हुआ था। बचपन में इनके नाम की बात करें तो नरेंद्र नाथ इनका बचपन का नाम था। और तो अमेरिका के शिकागो शहर में धर्म संसद में साल अठारह सौ तिरानवे में, यहाँ पर तिरसठ गलत है, तिरानवे में दिए गए भाषण की चर्चा जरूर होती है। तो ये था यहाँ पर धर्म सम्मेलन था जिसमें कि स्वामी विवेकानंद ने अमेरिका के शिकागो सम्मेलन में भाषण दिया हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गोपिका वर्मा किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित हैं? तो मोहिनी अट्टम इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे आपका देखेंगे, मोहिनी अट्टम से रिलेटेड बात कर लें तो भारत में कुल आठ शास्त्रीय नृत्य हैं और उन आठ शास्त्रीय नृत्यों में से एक आपका मोहिनी अट्टम आ जाता है और बाकी कुल आठ नृत्य है जिसमें कि मोहिनी अट्टम एक है और जो कि आपके भारत के केरल राज्य से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट है कि सुल्तान जौहर कप किस खेल से संबंधित है? तो यहाँ पर हॉकी टूर्नामेंट राइट आंसर हो जाएगा, जिससे सुल्तान जौहर कप संबंधित है। तो हॉकी टूर्नामेंट का यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा जो कि आपका संबंधित है हॉकी टूर्नामेंट से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बलुआ पत्थर किस प्रकार की चट्टान का उदाहरण है? तो अवसादी चट्टानें इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी अवसादी चट्टानें जैसे कि बलुआ पत्थर, चूना पत्थर, स्लेट, कांग्लोमरेट, नमक की चट्टान और सेल खरी आदि, ये जो सारी चट्टानें होती हैं ये बलुआ पत्थर से संबंधित होती हैं। इन्हें ही बलुआ पत्थर के अंतर्गत रहा जा, कहा रखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि हीरो इंडियन सुपर लीग यानी आईएसएल जो यहाँ पर है आपका इंडियन सुपर लीग है जो कि पहले संस्करण की विजेता टीम कौन सी रही हुई थी? तो सबसे पहले तो बात करें तो आईएसएल ए भारत के फुटबॉल टीम से संबंधित है। जो इंडियन सुपर लीग है इसका फुटबॉल चैंपियनशिप है जिसकी शुरुआत 12 अक्टूबर 2014 को हुई थी। तो सारे फैक्ट याद रखने हैं। और एटलेटिको डी कोलकाता फाइनल में केरल ब्लास्टर को एक जीरो से हराया हुआ था। तो यहाँ पर जो आपका कोलकाता है ये आपका राइट आंसर हो जाएगा जो कि हराया हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बुझे हुए चूने का रासायनिक सूत्र क्या है? तो सी ए ओ एच का होल टॉइस यानी कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जो होता है उसे बुझा हुआ चूना कहा जाता है। बाकी अगर आपका जो नॉर्मल चूना होता है वो सी ए सी ओ थ्री यानी कि कैल्शियम कार्बोनेट होता है। तो यहाँ पर बुझा हुआ चूना पूछा गया था तो सी ए ओ एच का होल टॉइस यहाँ पर हो जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में पहली निर्वाचित लोकसभा अस्तित्व में कब आई? तो अगर यहाँ पर बात करें निर्वाचित लोकसभा की तो 15 अगस्त 1947 को भारत के स्वतंत्र होने के बाद उन्नीस सौ इक्यावन बावन का आम चुनाव देश में आयोजित पहला लोकसभा जो चुनाव था वो पहली लोकसभा का गठन 17 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को किया गया था। तो यहाँ पर 17 अप्रैल उन्नीस सौ बावन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रोंगाली बिहू असम के प्रमुख त्योहारों में से इसे और किस नाम से जाना जाता है? तो रोंगाली बिहू को बोहाग बिहू भी कहा जाता है और ये अप्रैल के महीने में के मध्य में असम में मनाया जाता है। तो ये यहाँ पर आपका हो जाएगा असम में मनाया जाने वाला, जिससे कि आपका तीन बार बिहू मनाया जाता है असम में, और ये भी भारत के आठ शास्त्रीय नृत्यों में से एक असम का शास्त्रीय नृत्य है। तीन बार बिहू का आयोजन होता है साल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नवंबर 2022 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बेंगलुरु में किसकी प्रतिमा का उद्घाटन किया? तो बेंगलुरु के संस्थापक नाथ प्रभु कैम्पेगौड़ा की 108 फुट ऊंची कांच की प्रतिमा का अनावरण किया हुआ था। तो कैम्पेगौड़ा यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, जिसका उद्घाटन नरेंद्र मोदी ने 2022 में बेंगलुरु में किया हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, लेकिन उससे पहले जिन लोगों ने वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो उनको वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना है, क्योंकि यहाँ पर हर एग्जाम से रिलेटेड एनालिसिस आपको मिलता है। बाकी व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम चैनल दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, तो उससे भी जुड़ जाना। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के अपने क्वेश्चन में वापस आते हैं। क्वेश्चन ये है कि बक्सर का युद्ध कब हुआ था? तो बक्सर के युद्ध की बात करें तो यह 22-23 अक्टूबर को 1764 में बक्सर नगर के आसपास ईस्ट इंडिया कंपनी के हेक्टर मुनरो और बंगाल के नवाब मीर कासिम, अवध के नवाब शुजाउद्दौला तथा मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय की संयुक्त सेना अरब कंपनी अंग्रेज कंपनी से लड़ रही थी, जिसमें अंग्रेजी कंपनी ने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ही विजयी भी हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कनिष्क किस वंश से संबंधित है? अगर कनिष्क की बात करें तो कनिष्क कुषाण वंश का सबसे प्रतापी शासक था। इसने 1178 ईस्वी में अपना राज्यरोहण किया तथा इस उपलक्ष्य में एक संवत चलाया था जो कि शक संवत कहलाता था। इसके शासनकाल में चौथी बौद्ध संगीति कुंडलवन कश्मीर में बौद्ध विद्वान वसुमित्र की अध्यक्षता में हुई थी। तो ये सारे क्वेश्चन आपको याद रख लेने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि विशु निम्नलिखित में से किस राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है? तो विशु की बात करें तो केरल में फसल त्यौहार और मलयाली मलयाली लोगों के बीच खगोलीय नववर्ष के रूप में मनाया जाने वाला आपका त्यौहार है विशु, जो कि केरल राज्य से संबंधित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पूर्व उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू का 2022 में किसने स्थान लिया है? तो जगदीप धनखड़ यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, जो कि नए उपराष्ट्रपति बने और भारत के चौदहवें उपराष्ट्रपति ये हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संपत्ति के अधिकार को किस अनुच्छेद में रखा गया है? तो संपत्ति के अधिकार को चवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1978 द्वारा मौलिक अधिकारों की सूची से आपका हटा दिया गया था। तो यहाँ पर मौलिक अधिकारों की सूची से हटा दिया जाता है और इसे आपका अनुच्छेद 300 ए के तहत रख दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि केरल के थ्रिक्कारा से उपचुनाव 2022 का विजेता कौन था? तो उमा थॉमस यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, जो कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से थ्रिक्कारा की उपचुनाव विजेता 2022 में रही हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि प्रसिद्ध नर्तकी टी बाला सरस्वती, जिसे कि तंजौर बाला सरस्वती कहा जाता है, किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित है? तो भरतनाट्यम इसका राइट आंसर हो जाएगा, जिन्हें कि उन्नीस सौ सत्तावन में पद्म भूषण और 1977 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट है यहाँ पर कि राज्य सरकार की समस्त कार्रवाई किसके नाम पर की जाती है? तो राज्य की सरकार की सभी कार्रवाइयाँ राज्यपाल के नाम पर की जाती है, तो यहाँ पर राज्यपाल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भरतनाट्यम नृत्य से संबंधित प्रमुख कलाकार कौन से हैं? तो यामिनी कृष्णमूर्ति काफ़ी प्रसिद्ध हैं, जो कि भरतनाट्यम से संबंधित हैं। अगला है यहाँ पर मीनाक्षी सुंदरम पिल्लई हैं। तीसरा यहाँ पर कृष्णा मूर्ति हैं, सोनल मान सिंह हैं, रुक्मणी देवी अरुंडेल हैं। ये सारे इतने चर्चित नाम हैं कि इनमें से एक आपको प्रश्न क्वेश्चन में इनसे मिल जाता है, तो ये सारे काफ़ी अच्छे से याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बैडमिंटन में नेट की ज़मीन से ऊंचाई क्या होती है? अगर बैडमिंटन के लिए बात करें तो एक कोर्ट दो भागों में बटा होता है, जिसकी लंबाई 6.7 मीटर होती है और उसके बीच में एक नेट होती है जो कि 1.55 मीटर होती है। तो ये आपके कोर्ट की लंबाई होती है जो कि पूछा गया था। इसी तरह फुटबॉल की बात कर लें कि फुटबॉल फील्ड की लंबाई कितनी होती है, तो इंटरनेशनल मैच मैचों के मैदान की लंबाई 100 से 110 मीटर होती है और चौड़ाई जो होती है वो चौंसठ से लेकर के 75 मीटर यानी कि 70 से 80 यार्ड तक होती है। तो ये फुटबॉल का भी कई बार पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट है यहाँ पर कि 2011 क्रिकेट वर्ल्ड कप की मेज़बानी किस देश ने की हुई थी? 2011 का विजेता भी रहा हुआ था भारत। इससे पहले जो था उन्नीस सौ तिरासी में कपिल देव जब कप्तान थे तब जीता हुआ था और 2011 में महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी में जीता हुआ था। तो यहाँ पर आयोजन पूछा था, तो आईसीसी क्रिकेट विश्व कप 2011 की बात करें तो ये दसवां नंबर का क्रिकेट विश्व कप था। उसकी मेज़बानी टेस्ट क्रिकेट खेलने वाले तीन दक्षिण एशियाई देशों के द्वारा की गई थी, जिसमें कि एक भारत था, दूसरा श्रीलंका था और तीसरा बांग्लादेश रहा हुआ था। और यह विश्व कप जो है भारत ने जीता हुआ था और क्रिकेट विश्व कप की संयुक्त मेज़बानी करने का यह बांग्लादेश का पहला अवसर रहा हुआ था। तो ये क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन था कि मेटा इंडिया का वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? तो मेटा इंडिया की बात करें तो फेसबुक की पेरेंट कंपनी मेटा ने अजीत मोहन के जाने के बाद में संध्या देवनाथन को मेटा का नया अध्यक्ष यानी इंडिया का हेड नियुक्त किया है। तो इंडिया का जो हेड है मेटा इंडिया का वो संध्या देवनाथन है वर्तमान में, और कंपनी ने भारतीय कारोबार का नया प्रमुख उपाध्यक्ष के तौर पर संध्या देवनाथन को नियुक्त किया हुआ है। ये ज्वाइनिंग जो है वो 1 जनवरी 2023 से इन्होंने पदभार संभाला है और डैन नियरी को रिपोर्ट करेंगी। तो ये क्वेश्चन यहाँ पर था। तो ये कुछ क्वेश्चन थे जो आपके एग्जाम के लिए बेहद महत्वपूर्ण यानी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। SSC MTS के एग्जाम जिनका अप्रैल में लगा हुआ है। तो I hope कि सभी लोगों ने वीडियो को देख लिया होगा। तो फाइनली वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को कर देना है सब्सक्राइब, और व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम चैनल उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ताकि जो भी अपडेट आए वहाँ पर आपको मिलती रहे। और साथ ही साथ चैनल जरूर सब्सक्राइब करना है क्योंकि हर एग्जाम का एनालिसिस भी यहीं पर मिलेगा।